So what's up guys, welcome to financial funda. बात करते हैं कि जो करंट इंडिया की तरफ से हमें मूव देखने को मिला है, जहां पे इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट्स अगर दो पार्टीज को करने हैं, इंक्लूडिंग और rather with an Indian party, तो वो आईएनआर में अपने ट्रांजैक्शंस को सेटल कर सकते हैं। ये मूव इतना स्ट्रांग मूव क्यों है? मैंने कुछ दिन पहले इस पर ट्वीट भी किया था एंड मैंने आप लोगों को बोला था यार ये मूव जो है ये इंडिया को काफ़ी आगे पुश करता है। हालांकि ये किसी ना किसी तरह की जो है क्रॉस कंट्री पॉलिटिक्स, जिसको हम जियो पॉलिटिक्स बोलते हैं, उसमें शायद किसी तरह का दबाव ला लाए इंडिया पे। बट अगर हम ट्रेड की बात करें, अगर हम इकोनॉमिक साइड से बात करें, this is going to be a very very strong move. तो पहले में भी समझ लेते हैं कि अभी के जो ट्रांजैक्शंस हैं वो कैसे होते हैं। सो let's say मैं किसी एक फॉरेन प्लेयर के साथ कुछ भी डील करना चाहता हूँ, मान लो मैं उनको कुछ देना चाहता हूँ, और या रादर मान लो मुझे कोई प्रोडक्ट खरीदना है, राइट, और मुझे उनको उनको पेमेंट करना है। सो वो जो पेमेंट है, मैं यहाँ से रुपए का पेमेंट करूँगा, वो एक मेरा बैंक जो है, उस बैंक, जो भी बैंक मैं यूज़ कर रहा हूँ, मान लो मैं H D F C use कर रहा हूँ, राइट, वो लोग फिर एक अमेरिकन बैंक है जहाँ पे उनका अकाउंट है, उसको भेजते हैं पैसा। वो पैसा फिर अमेरिकन बैंक से दूसरे अमेरिकन बैंक में जाता है, वहाँ से उसके लोकल बैंक में आता है। मान लो वो बंदा किसी एक्स कंट्री का है तो वो एक्स कंट्री के लोकल बैंक में आता है, फिर उस बंदे को पैसा मिलता है। इसमें दो चीज़ें होती हैं, there are two American banks involve, right, plus there are multiple banks involve. Bank से बैंक पे गया, मेरे से बैंक पे गया, बैंक से दूसरे अमेरिकन बैंक पे गया, अमेरिकन बैंक से अमेरिकन बैंक, अमेरिकन बैंक से सामने वाले का बैंक, सामने वाले बैंक से सामने वाले को मिला। तो यहाँ पे दो तीन चार परसेंट जो है कट ही जाता है कुछ ना कुछ करके, पहली बात। दूसरी बात, ये सारा प्रोसेस जो होना है ये कुछ दिनों का प्रोसेस है, ये ऐसा नहीं है, राइट, it takes time. फिर उसमें अगर कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो फिर यहाँ पे धक्के खाते फिर बैंक्स में, राइट। तो ये सब में मान लो मुझे सौ करोड़ का अगर ट्रांजैक्शन करना है किसी के साथ, तो मेरा दो तीन चार करोड़ यहाँ पे सिर्फ ट्रांजैक्शन फीस में टोटल में लग जाएगा, फर्स्ट थिंग, राइट। अब जो प्रपोजल है जो नया अभी आ रहा है, पुश आउट हो गया है, जब मैं अगर आईएनआर में ट्रेड सेटल करना चाहता हूं तो let's have a look at कि कैसे ये काम करेगा, एंड then फिर हम देखते हैं कि क्या इसका पॉजिटिव है, राइट। सो अब मान लो मुझे किसी एक्स कंट्री में किसी से डील करना है, तो वो एक्स कंट्री वाला जो बैंक के साथ काम करता है, उसका जो भी बैंक है, मान लो उसके कंट्री में कोई बैंक है एबीसी बैंक, वो एबीसी बैंक इंडिया में एक अकाउंट अपना रखता है इंडियन बैंक के साथ, जिसको वॉस्ट्रो बैंक बोल रहे हैं या रादर वॉस्ट्रो अकाउंट बोल रहे हैं, राइट। तो वहां पे रखता है। मैं सिर्फ इस इंडियन बैंक को पैसा भेज दूंगा डायरेक्ट, वो उसको वहां से भेज देगा डायरेक्ट। तो यहाँ पे दो स्टेप्स मिनिमाइज हो गए, जो अमेरिकन बैंक या इंटरमीडियरी बैंक है वो हट गया, जिसको स्विफ्ट सिस्टम बोलते हैं वो हट गया, अभी ये डायरेक्ट हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, because दो प्लेयर्स बीच वाले हट गए, यहाँ पे ट्रांजैक्शन फी रिलेटिवली कम हो गई है, जो भी एक्सचेंज फी वगैरह है वो कम हो गई।
ये हो गया बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट। यहाँ पे पैसा बचता है, राइट। यहाँ पे डायरेक्ट ट्रेड हो सकता है। अभी इसका इतना पॉलिटिकली क्यों फ़ायदा है एंड क्या नुकसान हो सकता है उसकी बात अगर करें तो, तो पहली बात हम अगर फ़ायदे की बात करें तो अगर मुझे कभी भी किसी कंट्री के साथ ट्रांजैक्ट करना है, because US dollar बीच में आ रहा है एज एन इंटरमीडिएरी, प्रॉब्लम क्या है कि यूएस के पास काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल है कि मेरा ट्रांजैक्शन थ्रू होगा या नहीं होगा, वन। दूसरा, बिकॉज ऑफ दिस यूएस कभी भी बोल सकता है कि इस कंट्री को ट्रांजैक्शन से आउट कर दो, यानी कि क्या कर दो, <clears throat> सैंक्शंस लगा दो। अब आपने वॉर में नोटिस किया होगा सैंक्शंस वर्ड काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है, रशिया पे सैंक्शन लग गए हैं। तो क्या हुआ है, रशिया का billions of billions of dollar पड़ा था बैंक्स में, वो वहाँ पे उन्होंने फ्रीज कर दिया है, सैंक्शन लग गए हैं। मतलब अब अगर मुझे रशिया में किसी के साथ बिजनेस करना है तो मैं ये अमेरिकन बैंक वाला सिस्टम यूज़ ही नहीं कर सकता, क्योंकि वो ट्रांजैक्शन ही प्रोसेस नहीं करेंगे, राइट। बट बिकॉज अब रुपी इसको ओपन कर देता है, तो अगर मैं किसी रशिया में किसी के साथ बिजनेस करना चाहता हूँ, अपने इंडिया के बहुत सारे कंपनीज हैं, इंडिया का काफ़ी अच्छा ट्रेड रिलेशनशिप है रशिया के साथ, बहुत सारी कंपनीज हैं जो रशिया में काफ़ी जिनका बिजनेस बिल्ड हुआ है। अगर आप बर्जर पेंट्स की फॉर एग्जांपल कहानी सुनो तो यहाँ पे बर्जर पेंट्स को काफ़ी बड़ा स्टार्ट जो है वो रशिया के साथ एक्सपोर्ट्स के थ्रू ही मिला था, राइट। तो पेंट्स वाला एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, तो वहाँ पे अब वो चीज़ें सिंपल हो जाती हैं, बीच इंटरमीडिएरी हट गए तो रशिया पे जितने मर्जी सैंक्शन लगा लो, इंडिया पे जितने मर्जी सैंक्शन लगा लो, बिकॉज ये सारी चीज़ें रुपीज़ में हो रही हैं, अभी कोई टेंशन नहीं है। हम लोगों का ज़्यादा यहाँ पे कंट्रोल आ जाता है, इंडिया का ज़्यादा एक कंट्रोल आ जाता है इस इकोनॉमिक सिस्टम में। नाउ अब ये इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ कोर्स उस तरह का नहीं है जैसे यूरोप बोलता है हाँ चलो डॉलर चलेगा, ये सब चलेगा, यूएस बोलता है, सारे कंट्रीज इसमें इंक्लूडेड नहीं है, बट काफ़ी की प्लेयर्स जो हैं इसमें इंक्लूडेड आ जाते हैं। UAE, yes, United Arab Emirates is a big very very interested player जो इस सिस्टम को अपनाना चाहता है कि डायरेक्ट रुपीज़ में ट्रांजैक्शंस हो। तो एंड यूएई का आपको पता ही है यहाँ पे कैसा हमारा रिलेशन है उनके साथ, एज वेल एज आपको ये भी पता है कि इंडिया के बहुत सारे लोग जो हैं वो यूएई में जाके काम करते हैं, राइट, वो यूएई से पैसा भेजते हैं बहुत अपनी अपनी फैमिलीज़ को, राइट। तो बहुत चीज़ें रिलेटिवली ईजी हो जाती हैं, कन्वीनियंट हो जाती हैं। ये बहुत ही बड़ा प्रो है, राइट। ट्रांजैक्शन फ़ी बच गई, नेटवर्क सिंपल हो गया। अब I guess one of the most important things, right, आपने डॉलर का स्ट्रेंथ वर्सेस रुपी का स्ट्रेंथ नोटिस किया होगा। रुपी जो है डॉलर के अगेंस्ट गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। इनफैक्ट यूरो भी डॉलर के अगेंस्ट गिरता जा रहा है। तो डॉलर इतने सब हुए के बाद भी जो है स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। ये मूव रुपी को ज़्यादा स्ट्रांग बनाता है। क्यों रुपी को स्ट्रांग बनाता है? मैंने लास्ट टाइम एक वीडियो जब आप लोगों के साथ शेयर किया था उसमें मैंने बताया था कि जब हम बात कर रहे हैं करेंसीज की तो कौन कितनी करेंसी होल्ड करता है, कौन सी करेंसी किस करेंसी के लिए बिक रही है। तो अगर मैं यूएस डॉलर्स एफआईआईज वाला मूव मैंने आपको बताया था, एज एन एफआईआई अगर मुझे इंडिया से इन्वेस्टमेंट मेरा निकालना है तो मुझे मेरा इन्वेस्टमेंट रुपए को बेच के डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो डॉलर की डिमांड अप हो रही है, रुपए की डिमांड जो है कंपेरेटिवली कम हो रही है और सप्लाई भी बढ़ रही है, राइट। तो इसमें अब आप नोटिस करो, because ज़्यादा लोगों को रुपीज़ की ज़रूरत है तो रुपीज़ की डिमांड बढ़ने लगेगी, right. And I think that that is something जो हम चाहते हैं, करेक्ट। तो यहाँ पे क्या होगा, फॉरेन प्लेयर्स को रुपीज़ होल्ड करने पड़ेंगे, फॉरेन प्लेयर्स को इंडिया में इंडियन बैंक जो है वॉस्ट्रो अकाउंट्स वहाँ खोलने पड़ेंगे, वहाँ पे उनको अपना फॉरेन करेंसी जो भी करेंसी में वो डील करते हैं उसको बेच के रुपया लेके यहाँ पे रखना पड़ेगा। इससे रुपीज़ का डिमांड बढ़ता है इंटरनेशनल ट्रेड में। तो यहाँ से जो प्रेशर आ रहा है रुपी की स्ट्रेंथ के ऊपर वो थोड़ा सा यहाँ पे रिलीफ होने का चांस है। Now on the con side, con side of course कैसा है यार कि जब यूएस सैंक्शन लगा रहा है, यूरोप सैंक्शन लगा रहा है, ऑफ कोर्स यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, वो अपने लिए तो बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं, हाँ हमें आधे रूल अप्लाई होते हैं आधे नहीं होते, पर बाकी सबको हंड्रेड परसेंट रूल अप्लाई होने चाहिए, राइट। वो सारी चीज़ें हैं, वो हम साइड पे रखें। तो ये सब लोग सैंक्शन लगा रहे हैं, इसमें इंडिया की जो जनता है, because India को वो रशियन ट्रेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट, या बाकी के ऐसे कंट्रीज है जिनको सैंक्शन लग रखा है उनके साथ का ट्रेड इंपॉर्टेंट है, तो इंडिया क्यों सहे, राइट। तो what this whole thing does is कि ये हमें एक सेपरेट वॉइस देता है, but at the same time ये इतने बड़े बड़े यूरोप अमेरिका बड़े नेशंस हैं, तो ये क्या कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक क्या है, अभी भी ये आईएनआर वाला सिस्टम तो एक्टिव हो गया है, पर जो यूएस वाला सिस्टम है, यहाँ से जब मुझे यूएस के साथ अगर ट्रेड करना है वो तो यूएस डॉलर्स में ही है, वो क्या बोल सकते हैं, इंडिया रुक जाओ, ये सब मत करो, सब डॉलर में ही करो, नहीं तो सैंक्शन लगा देंगे। तो यहाँ पे अगर इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लगने लगे तो चीज़ें थोड़ी सी टफ हो सकती हैं। बट बट अब वो कैसे प्ले आउट होता है, होता है नहीं होता है, क्योंकि इंडिया बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट मेंबर है वर्ल्ड का एंड काफ़ी बड़ी इकोनॉमी है। Are they really going to try and do that? Because Russia के अगेंस्ट सैंक्शंस आप लगा सकते हो कि रशिया ने जंग छेड़ी है, राइट। इंडिया ने क्या किया है? तो हमें अब ये देखना है कि जियोपॉलिटिकल साइड से किस तरह के मूव्स हमें देखने को मिलते हैं ताकि रुपी के पावर को जो ज़्यादा बढ़ने ना दिया जाए, या डॉलर को स्ट्रेंथ या डॉलर की स्ट्रेंथ है उसको कैसे मेंटेन किया जाए। तो कुछ पुशबैक, पब्लिक पुशबैक हमें यहाँ पे देखने को मिलने का चांस है। बट नेट नेट ये मूव वैसे देखा जाए तो इंडिया के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है, क्योंकि इंडियन प्लेयर्स के लिए कुछ कॉस्ट्स यहाँ पे कम होते हैं, पहली बात। दूसरा, इंडिया के लिए नए वेन्यूज ओपन हो जाते हैं for trades with multiple countries जिनके साथ हम पहले क्लियरली बहुत अच्छे से सीधी तरह से ट्रेड नहीं कर पा रहे थे। एंड लास्टली indian rupee का जो स्ट्रेंथ है in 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 the forex ecosystem वो बढ़ने लगता है, स्पेशली अगेंस्ट यूनाइटेड स्टेट्स का डॉलर।
तो आपको क्या लगता है ये मूव कैसा हो सकता है आने वाले पाँच से दस साल में इंडिया के लिए? आप नीचे मेरे लिए कमेंट्स में ज़रूर छोड़ें। हम इकोनॉमिस्ट लोग ना ही सही, बट हम एटलीस्ट सोच तो सकते हैं कि हमें क्या लगता है। ऐसे ही सोच सोच के ही दिमाग बढ़ेगा। तो ज़रूर नीचे कमेंट में मुझे बताएं आपको क्या लगता है कि ये मूव क्या प्रो लाता है और क्या कौन लेकर आता है इंडिया के लिए, नीचे कमेंट में बताएं। एंड आशा करता हूँ आप लोगों ने लाइक बटन जो है पहले ही दबा दिया था। एज ऑलवेज मैं आज भी वीडियो के अंत तक लाइक दबाओ वगैरह बोलना ही भूल गया हूँ, राइट। तो प्लीज़ खुद ही दबा दिया करें। This is Shivam, and अगर आप चैनल पे सब्सक्राइब नहीं है तो ज़रूर कर लें। चैनल पे हम बात करते हैं पैसा बनाने, बचाने और बढ़ाने की। financial funda इस चैनल का नाम है। मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस, तब तक के लिए टेक केयर।